प्रभु श्री राम माता सीता और भ्राता लक्ष्मण के साथ वनवास के दिनों में थे। वो जिस कुटिया में रह रहे थे माता सीता वहां एक सुनहरे हिरण को देखती हैं और प्रभु श्री राम से कहती हैं कि आप जाकर के उसे लेकर आइए। प्रभु श्री राम चले जाते हैं, लेकिन भ्राता लक्ष्मण को सुरक्षा में छोड़कर जाते हैं कि आप कुटिया और सीता की रक्षा कीजिएगा। जब बहुत लंबा समय बीत जाता है और प्रभु नहीं आते हैं, तब माता सीता लक्ष्मण जी से कहती है कि आप अपने भ्राता की खोज में जाइए, पर लक्ष्मण जी मना करते हैं कि नहीं, वह त्रिलोकीनाथ है, वह सर्वज्ञ है, उनकी चिंता करना बंद कर दीजिए। पर माता दुखी हो जाती है। उनके अश्रु देखकर लक्ष्मण जी कहते हैं, ठीक है माता, आपकी आज्ञा है, मेरी इच्छा नहीं है, लेकिन अनिच्छा से ही मैं जा रहा हूँ। जाने से पहले वो कुटिया के चारों ओर एक रेखा खींच करके जाते हैं और माता को निवेदन करके जाते हैं कि माता आप इस रेखा से बाहर मत आना। प्रभु श्री राम और लक्ष्मण जी के अलावा अगर कोई भी उस सीमा रेखा को पार करने का प्रयास करें तो उसकी मृत्यु हो जाए। ऐसी रेखा जो है वो खींच करके जाते हैं। फिर क्या होता है कि रावण भिक्षुक के रूप आता है और माता सीता से भिक्षा मांगता है, पर माता सीता उस पर संदेह नहीं करती है और भिक्षा देने के लिए उस रेखा को पार कर जाती है जिसे लक्ष्मण रेखा कहा जाता है। रावण तुरंत माता सीता का अपहरण कर लेता है और पुष्पक विमान से लंका ले जाता है। ये कथा आपने सुनी है जो लक्ष्मण रेखा है। इसके पीछे का विज्ञान, इसके पीछे का रहस्य इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ। स्वागत है आप सभी श्रोताओं का हमारे YouTube channel पर। अब शुरू कर रामचरितमानस में प्रभु श्री राम की जो कथा है, ये अरण्य कांड में लक्ष्मण रेखा की एक कहानी, एक कथा प्रस्तुत नहीं होती है। रामचरितमानस के लंका कांड में रावण की जो पत्नी है मंदोदरी, वो रावण की वीरता की जो बड़बोले दावे हैं उन पर उसे डांट लगाते हुए संकेत देती है कि आप इतना बड़ा जो है अपना शौर्य बताते हैं, इतना बड़ा जो है अपना गुणगान करते रहते हैं, आप राम के छोटे भाई ने जो एक रेखा खींची थी उसे भी पार नहीं कर पाए। आपने सीता से कहा था कि वो इस रेखा को पार करके आए तो वहां इस रेखा के बारे में उल्लेख हुआ है। जो मूल Ramayan है, जो वाल्मीकि Ramayan है, उसमें इस रेखा का उल्लेख नहीं है। Ramayan की एक और प्रति है राधेश्याम Ramayan, जिसमें इसका उल्लेख है कि माता सीता लक्ष्मण रेखा को लांघती है, वो अनुपस्थित मन से केवल अतिथि देवो भवा की जो भारतीय परंपरा।
उसका सम्मान करने के लिए माता उस रेखा को लांघती है, क्योंकि हमारे देश में मेहमानों को भगवान का सम्मान दिया जाता है। माता सीता केवल साधु को भिक्षा देने के लिए सीमा पार करती, जब वो इस बात पर बार बार बल देता है कि भिक्षा को किसी भी बाधा के पास स्वीकार नहीं किया जा सकता, तब जा करके माता सीता रेखा पार करती हैं। और कहा जाता है कि जो रेखा माता ने पार की थी उसे लक्ष्मण रेखा कहा जाता है। यह रेखा दंडकारण्य के वन में पंचवटी में खींची गई थी। इस समय महाराष्ट्र के नासिक शहर का हिस्सा है, लेकिन इसका जो वास्तविक नाम है वो सोमतिथि विद्या है। सोमती विद्या के बारे में काफी आर्टिकल्स मैंने पढ़े जिसमें बताया गया कि भारत की प्राचीन विद्याओं में एक थी जिसका अंतिम प्रयोग महाभारत काल में हुआ। महाभारत के युद्ध में हुआ सोमती विद्या प्रयोग। महर्षि श्रृंगी ने कहा, एक वेद मंत्री सोम ब्राह्मी व्रतम रात स्वाहा वेतु संभव ब्रह्मवाद प्रमाणम ब्रह्मा में रेता अवस्थी। इस वेद मंत्र मतलब है कि उस सोमनाकृतिक यंत्र को पृथ्वी और बृहस्पति के मध्य में कहीं अंतरिक्ष के सेंटर पॉइंट किया जाता है। वो यंत्र जो है वो जल, वायु और अग्नि के जो परमाणु उनको अपने अंदर सोखता है और इस मंत्र को उल्टा कर देने पर खास प्रकार से अग्नि और विद्युत के जो परमाणु हैं उन्हें बाहर की तरफ धकेल दिया जाता है। अब महर्षि भारद्वाज एक बार ऋषि मुनियों के साथ में भ्रमण करते हुए वशिष्ठ आश्रम पहुंचते हैं तो उन्होंने महर्षि वशिष्ठ जी से पूछा कि राजकुमारों की शिक्षा कहाँ तक पहुंची, तो महर्षि वशिष्ठ कहते हैं कि ये जो राजकुमार है इन्होंने आग्नेयास्त्र, वरुणास्त्र, ब्रह्मास्त्र का संधान करना सीख लिया है, धनुर्विद्या में पारंगत हो गए हैं। और जो राजकुमार लक्ष्मण राजकुमार लक्ष्मण है ये एक दुर्लभ सोम तिथि विद्या सीख रहे हैं। वो वह यह काल था, उस समय पृथ्वी पर चार गुरुकुलों में ये विद्या सिखाई जाती थी। महर्षि विश्वामित्र के गुरुकुल में, महर्षि वशिष्ठ के गुरुकुल में, महर्षि भारद्वाज के गुरुकुल में और उद्दालक गोत्र के जो आचार्य श्री काम के तो उनके गुरुकुल में। तो श्रृंगी ऋषि कहते हैं कि लक्ष्मण जी उस विद्या में पारंगत थे। सोनम ब्राह्मी वृत्त मरता है स्वाहा वेतु संभव राह में वाचन प्रमाण अंग नम्र मेरे ताव बस्ती, ये जो मंत्र है इसको सिर्फ बिगड़ने से वो सोमनाथ कृति के यंत्र में अग्नि के, वायु के, जल के परमाणु सुख लिए, उन परमाणुओं को आकाशीय विद्युत मिलाकर उसका पाथ बनाया जाता है। फिर उस यंत्र को जो है सिद्ध किया जाता है, एक्टिवेट किया जाता है और उसकी मदद से एक लेजर बीम जैसे जो किरणें हैं उस रेखा को पृथ्वी पर गोलाकार अगर खींच दी जाती है तो उसके अंदर जो भी रहता है वो सुरक्षित रहता है, लेकिन बाहर से अंदर अगर कोई जबरदस्ती आना चाहता है, प्रवेश करना चाहता है, तो उसे अग्नि का और विद्युत का ऐसा झटका लगता है कि वो राख बन जाता है। तो जो भी व्यक्ति हो या वस्तु उसमें प्रवेश कर रही हो वो राख बन जाती है।
है। ब्रह्मचारी लक्ष्मण इस विद्या में इतने पारंगत हो गए कि बाद में ये सोमतिथि विद्या की जगह लक्ष्मण रेखा कही जाने लगी भी इस विद्या को जानते थे और श्रृंगी ऋषि ने कहा कि योगेश्वर भगवान श्री कृष्ण इस विद्या को जानने वाले अंतिम मनुष्य थे। कुरुक्षेत्र में जब धर्मयुद्ध में मैदान के चारों ओर ये रेखाएं उन्होंने खींची तो इसलिए खींची गई थी ताकि इस युद्ध में जो भी नुकसान हो रहा है उससे बाहर के वायुमंडल को कोई भी नुकसान ना हो, इसलिए उन्होंने लक्ष्मण रेखा खींची थी। लक्ष्मण रेखा के लिए एक आध्यात्मिक तर्क भी जो है वो भी दिया जाता है। लक्ष्मण रेखा के पीछे जो आध्यात्मिक बात है उसको बहुत तरीकों से समझाया गया और आप समझ सकते हैं कि लक्ष्मण की जो योग ऊर्जा है ये सिर्फ उसका सिंबल हो सकती है, उसका प्रतिनिधित्व कर सकती है। वेदों और पुराणों के अनुसार जो लोग नियमित रूप से गहन अध्ययन करते हैं, गहन ध्यान का अभ्यास करते हैं, ध्यान की शक्ति से वो अपनी ऊर्जा को, यौगिक ऊर्जा को एक जगह जो है सेव कर सकते हैं और आपको अपनी पसंद की किसी भी चीज में उस ऊर्जा को सेंट्रलाइज करना है, उसके लिए ध्यान केंद्रित करना पड़। भगवान श्री कृष्ण के जो सुदर्शन चक्र है वो उनकी कुंडलिनी योग ऊर्जा के सिंबल हैं। वैसे ही भगवान शिव जी का जो त्रिशूल उनकी कुंडलिनी योग ऊर्जा के सिंबल हैं, वो उसका एग्जाम्पल इसी तरीके से जो लक्ष्मण रेखा है वो लक्ष्मण जी की योग ऊर्जा सिंबल है, उसका प्रतिनिधित्व करती है, रिप्रेजेंट करती है, जो उस रेखा के अंदर किसी भी व्यक्ति को प्रतिबंधित करने की क्षमता रखती थी। तो आध्यात्मिक की ये भी दिया जाता है कि लक्ष्मण जी ने बहुत सारा ध्यान और अभ्यास किया, उससे अपनी जो यौगिक ऊर्जा थी उसको एक जगह संग्रहित कर दिया। लक्ष्मण रेखा के पीछे का रहस्य आपको बताने का इस वीडियो में मैंने प्रयास किया है, अलग अलग आर्टिकल्स के माध्यम से जानकारी जुटा पाया। उम्मीद करते हैं ये रोचक प्रसंग आप पसंद करेंगे। कोई सुझाव हो या शिकायत हो नीचे कमेंट्स में हमें जरूर बताएं। सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और लाइक करें। आप जुड़े रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।